मुजफ्फरपुर के Kurhni विधानसभा उपचुनाव के लिए वोटिंग जारी है। सभी मतदान केंद्रों पर मतदान शांतिपूर्ण तरीके से हो रहा है। सुबह 11 बजे तक कुल 24% मतदान हुआ है। मतदान केंद्रों पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। कुल 320 मतदान केंद्र बनाए गए हैं। मतदाताओं की कुल संख्या 3,11,728 है, जिसमें महिला मतदाताओं की संख्या 1,46,507 है, जबकि पुरुष मतदाताओं की संख्या 1,64,474 है। सभी मतदान केंद्रों पर पैरामिलिट्री फोर्स की तैनाती की गई है। चुनाव में 13 प्रत्याशी मैदान में खड़े हैं। बता दें कि यहां महागठबंधन ने 3 बार के विधायक रहे जेडीयू के मनोज कुशवाहा को उम्मीदवार बनाया। वहीं बीजेपी ने पिछले चुनाव में महज 700 मतों से पीछे रह गए पूर्व विधायक केदार गुप्ता पर अपना दाव लगाया। मुकाबले को रोचक बनाने में वीआईपी और ओवैसी की पार्टी के उम्मीदवार भी मैदान में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। गौरतलब है कि Kurhni में सोमवार को वोटिंग हो रही है और 8 दिसंबर को मतगणना होगी।
का बहुत बड़ा आशीर्वाद प्यार मिल रहा है। लोगों का लंबा लंबा लाइन हम देख रहे हैं। लोग जब हम जाते हैं बूथ पर तो खूब मुस्कुराते हैं। इससे साबित होता है कि महागठबंधन मजबूत है और यहाँ लाख वोट से ऊपर महागठबंधन को आवेगा। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम ये 5वीं बार विधानसभा का चुनाव लड़ रहा हूँ, लेकिन जितना लोगों में खुशहाली, जितना लोगों में प्यार समर्थन मिल रहा है, इतना अभी तक कभी किसी चुनाव में नहीं मिला था।
आपने भी अपना वोट कास्ट कर लिया, तमाम लोगों से अपील भी कर रहे हैं कि सभी लोग आइए जल्दी से वोट।
हाँ, सभी लोगों से आग्रह भी है कि सब लोग आवे, वोट गिरावे और इस लोकतंत्र के महापर्व में अपना सहयोग करें।
और इस पूरी खबर पर सहयोगी अमित सिंह हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अमित, किस तरीके से फिलहाल वोटरों का जो रुझान है अपने प्रत्याशियों के प्रति वो नजर आ रहा है, किस मतदान केंद्र पर मौजूद है?
बिल्कुल राहुल, इस वक्त हम छाजन के खरियार बूथ पर हैं। 141 और 142 दो बूथ यहाँ पर हैं, अब आप हमारे पीछे देख सकते हैं। और मतदाता जो है वो कतार में लगे हुए हैं। हालांकि अब जैसे जैसे सुबह में जितनी भीड़ थी उसमें थोड़ी कमी आई है, लेकिन अब एक बार फिर से जब काम खत्म करके फिर एक बार शाम जब वोटिंग खत्म होने वाली होगी उससे पहले एक बार और फिर से लंबी कतार दिखेगी। लेकिन फिलहाल इस वक्त जो है वोटर यहाँ पर लाइन में लगे हैं और अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए अगर हम बताएं तो यहाँ पर सुरक्षा के भी खास इंतजाम किए गए हैं, चाक चौबंद व्यवस्था है और पैरामिलिट्री फोर्स की तैनाती यहाँ पर की गई। एसएसबी के जवान जो हैं वो यहाँ पर तैनात किए गए हैं और देखिए चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था है। और इस मतदान केंद्र पर लगातार जो मतदाता है वो पहुंच रहे हैं अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए। और कुछ एक मतदाता हैं, हम कोशिश करेंगे कि उनसे भी थोड़ा सा बातचीत कर लें और आपको बताएं कि वो क्या सोच रहे हैं। आप यहाँ मतदान करने के लिए पहुंचे, युवा आप हैं, क्या सोचकर मतदान कर रहे हैं आप?
हम मतदान कर रहे हैं कि हम अधिकार अच्छा चुन सकें, हमारा जो नेता अच्छा हो सके बस।
Kurhni के लिए क्या चाहिए और क्या सोचकर मतदान करेंगे?
अच्छा अथी चाहिए नेता, यही।
Kurhni में कितना विकास हुआ और कितना बाकी है?
विकास हुआ, अच्छा विकास के लिए अच्छा नेता चुनेंगे।
तो प्रत्याशियों का ये कहना है कि विकास अच्छा हो, इसके लिए हम अच्छा प्रत्याशी चुनेंगे और इसी के लिए मताधिकार का प्रयोग करने के लिए आए हैं। और वोटरों में वो खासा उत्साह भी दिख रहा है। अभी एक बजकर कुछ मिनट हो गए हैं और अभी भी जो मतदाता है पहुंच रहे हैं मताधिकार का प्रयोग करने के लिए। और कुछ महिलाएं भी हैं, इनसे भी हम जानते हैं। आप अपने मतदान कर लिया?
जी।
क्या सोचकर मतदान किए हैं, कैसा प्रत्याशी चाहिए?
जे लोग बतेलकै से कऽ देलियै।
तो हालांकि ये कुछ ज़्यादा बोल नहीं पा रही हैं, लेकिन इनका कहना है कि मतदान जो है वो बहुत ज़रूरी है और जो मतदान को लेकर विकास की बात है वो ध्यान में रखकर उन्होंने मतदान किया है। हमारे साथ सुरक्षाकर्मी भी, उनसे भी जानेंगे किस तरीके की सुरक्षा व्यवस्था यहाँ पर की गई है इस बूथ।
चुस्त एवं दुरुस्त है, कोई तरह की दिक्कत नहीं है, आराम से मतदान हो रहा है।
तो राहुल, बिल्कुल अगर यहाँ की बात करें हम खरियार की, तो यहाँ पर व्यवस्थाएं सुदृढ़ की गई है और वोटरों को कोई परेशानी ना हो इसको लेकर इंतजामात किए गए हैं और शांतिपूर्ण माहौल में लोग आ रहे हैं, अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं।
जी
जी राहुल।
अमित, लेकिन जो तस्वीर फिलहाल सामने कुछ मतदान केंद्रों से सामने आई है, वोटर बहुत ज़्यादा नहीं पहुंच पा रहे, इसके पीछे का फैक्टर क्या कुछ नजर आ रहा है और वाकई जो मुद्दे हैं वो किस तरीके से उनके मन में चल रहा है और उसको लेकर के वो वोट कास्ट कर रहे हैं, थोड़ी और तस्वीर दिखाने की कोशिश कीजिए वहां से।
बिल्कुल हम चाहेंगे कि तस्वीर दिखाएं कि किस तरीके से मतदाता आ रहे हैं। राहुल, दरअसल है ऐसा कि शुरुआत में जब सुबह का वक्त था तो यहाँ काफी लंबी कतारें लगी हुई थी और सड़क तक ये कतार पहुंच गई थी, जैसा सुरक्षाकर्मी भी यहाँ वो बता रहे थे। लेकिन जब जैसे ही सुबह का वक्त होता है, अमूमन लोग काम पर जाने से पहले मताधिकार का प्रयोग करते हैं। उसके बाद फिर बीच में कुछ अपने निजी कार्य हैं या फिर घर का काम है, महिलाएं वो निपटाती हैं और फिर दोपहर के बाद एक बार फिर से हुजूम पहुंचता है मतदान केंद्रों पर, तो उस वक्त ज़्यादा भीड़ होती है। लेकिन ये बीच का जो वक्त है इसमें थोड़ी कम भीड़ होती है और इसी वजह से कतारें लंबी नहीं दिख रही है।
जी
लेकिन मुद्दा जो है वो अपने जगह है और लोग इस मुद्दे को ध्यान में रखकर मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। उनका ये मानना है कि Kurhni का विकास और भी हो और मुख्य रूप से सड़क और स्वास्थ्य की जो सुविधा है वो यहाँ और सुदृढ़ कैसे हो, इसको ध्यान में रखकर मताधिकार का प्रयोग यहाँ के मतदाता कर रहे हैं। और कुल मिलाकर कहा जाए तो मतदाता भले ही अभी थोड़ी कम संख्या में इस वक्त पहुंच रहे हैं, लेकिन सुबह से अगर बात करें तो अच्छी खासी संख्या में मतदान केंद्रों पर मतदाता पहुंचे हैं और दोपहर के बाद उम्मीद की जानी चाहिए कि लोग और भी ज्यादा टर्नआउट होंगे और मताधिकार का प्रयोग करेंगे। जी राहुल।
चलिए, बिल्कुल हम चाहेंगे कि थोड़ा सा लोगों से भी बात करिए जो वोट देकर के निकल रहे हैं। महिलाएं तो हैं लेकिन कुछ कमी संख्या जो है वो नजर आ रही है कि क्या मन में मसला चल रहा है उसको लेकर के वोट जो है उन्होंने किया। हालांकि कुछ ज़रूर लोग कह रहे थे कि जो सड़क है, बुनियादी सुविधाएं, शिक्षा, इन तमाम मसलों को लेकर के, विकास को लेकर के हम अपनी वोटिंग का इस्तेमाल जो है वो कर रहे हैं। और कोशिश थोड़ी सी कीजिए अगर लोगों से संभव हो पाए बातचीत के लिए तो।
बिल्कुल, हम कोशिश करेंगे कुछ लोगों से बातचीत करें और जो मताधिकार का प्रयोग कर लिए या फिर मतदान करने पहुंचे हैं, हम उनसे कोशिश करेंगे कि बातचीत करें और आपको बताएं कि कैसे लोग Kurhni में अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए पहुंचे हैं। आप मतदान करने के लिए पहुंचे हैं, Kurhni में चुनाव हो रहा है, क्या चाहते हैं यहाँ पे, क्या मुख्य रूप से मुद्दा है?
वोटे के बारे में ना, वोट तो हम गिराने आए हैं अपना।
तो ये वोट गिराने आए हैं, कुछ और लोग हम इनसे जानेंगे। मतदान करने के लिए आप पहुंचे हैं, इस बार Kurhni में क्या और विकास होना चाहिए जो नहीं हुआ है,
वोटे गिराने आए हैं बस। विकास बढ़िया होना चाहिए नेता बस।
क्या चाहते हैं, क्या कमी है यहाँ,
विकास के लिए तो
कुछ तो बहुत कम है।
अभी तो बहुत कुछ है, लेकिन अब
क्या होना चाहिए और यहाँ?
<coughs> मैंने रोड वोड नहीं अभी बना है, हम लोग के इधर दिक्कत है।
तो साफ तौर पर राहुल, इनका कहना है कि सड़कें, जो मैंने पहले भी आपको बताया कि सड़कें और स्वास्थ्य की जो सुविधा है वो और सुदृढ़ कैसे हो, इसको लेकर ये सभी यहाँ पर चाह रहे हैं कि उसकी व्यवस्था सुदृढ़ हो और इसको लेकर ये ध्यान में रखकर मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं।
जी
हालांकि अभी थोड़ी सी लाइनें कम ज़रूर है, लेकिन मतदान करने के लिए एक एक कर लोग पहुंच रहे हैं बूथ पर और इक्का दुक्का मतदाता अभी पहुंच रहे हैं, क्योंकि बीच में अभी थोड़ी लाइन ज़रूर कम है, लेकिन एक बार फिर से दोपहर के बाद ये संख्या और बढ़ने की उम्मीद की जा रही है और सुबह से लगातार ये संख्या रही है। एक महिला आ रही है, हम इनसे भी जानेंगे मतदान को लेकर, जो सुरक्षाकर्मी इनका चेक भी कर रहे हैं।
जी
आप मतदान करने के लिए आज पहुंची हैं, क्या Kurhni में चाहिए, अभी क्या बाकी है और क्या होना चाहिए विकास
कथी बोली?
Kurhni में, और क्या विकास होना चाहिए? तो बोलने से शर्मा रही हैं ये ग्रामीण महिलाएं हैं और आमतौर पर राहुल ग्रामीण परिवेश में बोलने से सकचाहट होती है इनकी, लेकिन इनके मन के जो भाव है उसको अगर आप देखेंगे तो विकास की बात है।
जी जी
एक महिला है जो दूर से ही कुछ बोलती आ रही है, हम इनका प्रतिक्रिया लेंगे। हाँ, क्या कह रही है आप, क्या विकास होना चाहिए Kurhni में?
कौन चीज विकास होना चाहिए? वोट लेने के बाद वोट ले लेता है, देने के बाद पब्लिक के खोजबे ना करता है, गरीब के खोजबे नहीं करता है।
तो आज आप मतदान करने आई हैं, क्या चाहिए Kurhni में,
हाँ।
क्या चाहिए Kurhni में और
गरीब है तो गरीब के सहारा होना चाहिए ना।
क्या क्या चीज नहीं मिला Kurhni में?
अब छोड़िए, हम नहीं बोलेंगे।
चलिए, तो इनके अपने हैं और इनकी शिकायत है और शिकायत के बाद इनकी उम्मीद भी है और ये झल्लाहट इस बात को साबित करती है कि इनकी शिकायत जरूर है, लेकिन लोकतंत्र के सजग प्रहरी है ये, मताधिकार का प्रयोग करने पहुंचे, ये अच्छी बात है।
जी जी
लोकतंत्र की खूबसूरती राहुल यही है। जी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अमित तमाम जानकारी के लिए, तमाम तस्वीर के लिए आपका। तो तस्वीर हम आपको दिखा रहे थे किस तरीके से लोग वोटिंग करने के लिए मतदान केंद्रों पर पहुंच रहे हैं और जाहिर सी बात है कि वोट अगर लोग देते हैं तो उम्मीदें भी उनकी होती है, शिकायतें भी होती है और उसके बावजूद लोकतंत्र के इस महापर्व का वो हिस्सा भी बनते हैं जिसकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे थे।